केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र कोविड-19 को लेकर एक बार फिर से एक खबर सामने आई है जो कोविड-19 मामले में मुर्थकों की संख्या में फिर से बढ़ोतरी हुई तो वहीं अब कोविड-19 के किट और दवायों को लेकर भी इसमें काफी इजाफा हुआ है कोरोना के नए वैरियंट वैक्यानिकों के लिए चिंता बढ़ा रहा है ओमिक्रोन के दो सब वैरियंट एरिस और पिरोला के कारण वैस्विक स्थर पर संक्रमण के मामले बढ़ते वे रिपोर्ट्स किये जा रहे हैं हाले रिपोर्ट्स के मताबद एन वैरियंट के कारण पिछले कुछ हफ़तों से संक्रमितों के मृत्यु दर्भी अधिक देखी जा रहे हैं कोरोना के मामले को लेकर सेंटर्स फोर डीजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन हर हफ़ते आंकड़ जारी करती है जारी किये गए हाले आकड़ों के मताबद यूएस में इस सफ़ता कोविड-19 के कारण अस्पतार में भरती होनी की संख्या में 19 फीजदी और मिर्तियु के मामले में किस फीजदी की वृद्धी हुई है आधे से आधे के स्टेट्स में कोरोणा के कारण संक्रमण की स्थिती में बढ़तोरी दरच की गई है अधियन करताओं का कहना है कि कोरोणा के नए वैरियन्ट की प्रकृतिक कई मामलों में चिंता बढ़ाने वाली है इसमें आधे म्यूटीशन देखा जा रहा है जो आसानी से उन्हों में भी संक्रमन में जोखिम को बढ़ाते हुए देखे जा रहे हैं जो इनका टीका करण हो चुका है वेरियंट के कारण संक्रमन और मित्यू के मामले में ये बढ़ोत्री लगातार पांचवे हफते भी जारी रही है